दोस्तों आप सभी का स्वागत है करणट अफेर्स फंटा के टूप चैनल पर आज की इस वीडियो में हमें एक मेंस लेबल का कोश्चन देखेंगे जो की एक नया पैटरन है आपने केसलेट डिया ही सॉल्प कियोंगे और कुछ केसलेट आपके फिलर बेस दोते हैं जिसमें बीच बीच में आपको gap दिया होगा A की value, B की value निकालनी होगी और उनके बाद आपको इन values के उपर question पूछे आते हैं तो ये basically जो question है इसमें percentage, partnership, SICI ये दिया गया है आप इस question को पूरा ध्यान से देखेंगे आपको लग रहा होगा एक question बहुत छोटा है और जल्दी देखने पर ही आ जाएगा लेकिन काफे हुआरी इसमें चीजें दी गई है और हमें थोड़ा सा time लगेगा calculation को बनाने में ये पूरा उपर का English module है और ये Hindi module है तो आप क्या करने एक बार screenshot ले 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 रुपीज ए ये value आपको find out करनी है बिद रुपीज ए रिस्पेक्टिवली मतलब ये खाज है कि सारा और सौरफ जो है एक कारोबार में 45,000 रुपाए और ए रुपाए के साथ में investment करते हैं after 1.5 years they withdraw 20% and 25% of their investment मतलब क्या है कि डेड़ साल के बाद बे अपने investment निवेस में से 20% और 25% की निकासी कर लेते हैं फिर एक point यहाँ पर लिखा है ये लिखा है कि 5 years ये यहाँ पर ध्यान से देखना the ratio of the profit received by सारा और सौरव after 5 years is 129 to 110 respectively मतलब दोस्तों यहाँ पर बात ये कही गई है कि जो पूरा business है वो कितने दिनों के लिए चला है वो चला है 5 साल के लिए ठीक है तो मैं यहाँ पर एक एक आपको हर एक point बताऊँगा सबसे पहले हम बात करेंगे सारा की और सारा ने कितने पैसे लगाए starting में पहला amount 45,000 रुपए सारा का हो जाएगा और जो A amount है यह सौरब का कहलाएगा ठीक है तो सारा ने 45,000 रुपए ठीक है पहले डेड़ साल के लिए लगा दिये उसी side में आप सौरब को भी लिख लो सौरब ने A rupees डेड़ साल के लिए लगा दिये ठीक है फिर क्या हुआ कि डेड़ साल खतम हुआ इसके बाद इनों ने अपने अपने पैसे में से 20% सारा ने 25% जो है सौरब ने निकाल लिए फिर कहा गया है कि रेशियो जो है वो profit का 5 साल के बाद में इतना मिलता है तो देखो जो पूरा business है वो 5 साल तक चल ला है तो मतलब 45,000 रुपे डेड़ साल तक तो लगाएगा है इसके बाद जो बचे हुए साड़े 3 साल होंगे 3.5 जो बचे हुए होंगे उसमें क्या होगा कि 45,000 का जो 20% निकाल दिया तो मतलब कितना इमाउन बचा 45,000 का 80% यहाँ पर जो है वो आपका invest कर दिया गया कितने दिनों के लिए into 3.5 ठीक है इतने सालों के लिए तो द्यान से यह चीज समझना कि मतलब यार सीधा सीधा यह है कि पूरा time जो है वो 5 साल का है पहले डेड़ साल 45,000 रुपे पूरे पूरे लगा है लेकिन बाद में 45,000 का हमने 20% निकाल दिया तो इमाउंट कितना बचा 45,000 रुपे का 80% बचा वो पैसा हमने 3.5 साल के लिए लगा दिया और आप इस पूरे सेगमेंट को जोड लोगे तो आपका कितना आजाएगा 5 साल का tenure आजाएगा investment का सेम फंडा यहाँ पर भी होगा कि A के साथ में भी इसने 25% निकाल दिया तो आप यहाँ पर यह देखे कि जो A होगा इसका 25% निकाल दिया तो कितना बचा 75% बचा और इसको साले 3 साल के लिए लगा दिया गया ठीक है और उसके बाद जो profit है वो कितना इनको मिल ला है profit मिल ला है 129 इस्टू 110 ठीक है इतना profit मिलता है तो यह पूरी calculation करोगे कैसे निकालोगे इन दोनों को जोड़ दो 45,000 का 1.5 से multiply करके जो value आएगी उसमें आप यह वाला segment जोड़ दोगे तो आपका पूरा 5 साल का पता चल जाएगा और इसी तरीके से A into 1.5 प्लस इन दोनों को जोड़ोगे तो आपका 100 रप का पता चल जाएगा तो आपको क्या करना है जब इनके profit का ratio दिया है तो इसका मतलब यही question कह रहा है बराबर 129 बटे 10 करना होगा तो मैं यहाँ पर कुछ segment आपके बता जे रहा हूँ देखो 45,000 यहाँ पर भी है 45,000 यहाँ पर ही 45,000 होगया common अगर हम यह जो 80% की बात करेंगे तो 80% कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 0.8 और 3.5 की आप 0.8 से multiply कर दो तो यह जो है आपका 3.5 इसकी अगर आप 0.8 से जब दोस्तों multiply कर दोगे तो यह आपका कितना आ जाएगा यह हमारा आ जाएगा कितना 2.8 आ जाएगा ठीक है इसकी हम multiply करेंगे 35 into 8 होगया आपका 200 से और यह आपका एक place के बाद आप इसको करोगे तो कितना आ जाएगा यह आपका जाएगा 2.8 तो 2.8 प्लस 1.5 कितना हो गया यह हमारा हो गया 4.3 तो हमें क्या करना है 45,000 में directly multiply कर देनी है 4.3 की यह हमने एक ही बार में add कर लिया क्योंकि 45,000 into 1.5 प्लस 45,000 into this 1 तो यह जो 80% है मतलब 0.8 into 3.5 करोगे कितना आएगा यह आपका आएगा 2.8 प्लस 1.5 4.3 और जो common value थी 45,000 इससे multiply कर दो divide by यह वाली value निकाल तो यह कितना आपका आजाएगा यह आजाएगा 1.5A ठीक है प्लस यह कितना आपका आजाएगा 0.75 75 होगा न 0.75 0.75 into 3.5 इनकी आप यहाँ पर multiply करोगे तो यह आपको कितना मिलने वाला है यह आपको मिल जाएगा सीदी सीदी देखो इसमें क्या करना होगा कि 0.75 है ठीक है तो आपको क्या करना 75 और 35 की multiply कर देनी 75 और 35 की multiply आप करोगे तो आपका कितना आएगा यह आपका आएगा 2625 ठीक है अब आपके कितने places होगे 55% है तो 0.75 आपका कहला हैगा 2 place यह और 1 place यह 3 place तो हमारा जो आ रहा है कि 2625 तो इसमें 3 place के बाद हम decimal लगा देंगे ठीक है और अगर आप इन दोनों को add करोगे तो यह ratio कितना आ रहा है यह आ रहा है 129 इस्टू 110 तो अगर हम इन दोनों को add करते है तो हमारा add वाली value कितनी आ जाएगी add वाली value आ जाएगी हमारी 1.5 ए 2.625 तो यह 1.500 कर दो यह कितना होगा 6 और 5 ग्यार है और यह उपर कितना 125 उपर है तो 2 और 1,3 और 1,4 तो 4.125 A उपर देख लो 4.3 43 इंटू 5 ठीक है हमें कितने करने होगे हमें करने है आपर calculation करनी होगी ठीक है अगर आप देखो 43 इंटू 5 तो 4 इंटू 5 203 इंटू 5 कितना हो गया यह हमारा हो गया 215 है ठीक है 215 में 5 बचा 21 आपका करी बचेगा इसमें कितना हो जागा 43 इंटू 4 तो 4 इंटू 4 16, 160 हो गया 3 इंटू 4, 12 112 122 और 21 जोड़ दो कितने हो गया यह हो गया 193 ठीक है 193 ठीक है तो हमारा कितना आगया 1935 आगया और 0 कितने यहाँ पर लगेंगे देखो आप किलरली यहाँ पर यह देख लेना कि यह 3 0 है तो एक decimal बहला 0 खतम हो जागा 2 0 आपके और लग जाएंगे तो यह कितना आगया यह आपका आगया 1,93,500 ठीक है इस calculation में जरूर टाइम लगेगा क्योंकि calculation ऐसी है देखो यह वाली value से यह क्या कट सकता है अगर मैं इसको एक बार काटता हूँ तो 193 और यह एक बार अगर आपका जाएगा तो यहाँ पर कितना बचेगा यह बचेगा आपका यह एक बार जाएगा तो 193 माइनस 129 करोगे कितना जाएगा यह आपका जाएगा 64 और यह 5 हमने और उतार लिया 645 तो अगर मैं इसको 13 मान लेता है 130 तो 13 65 होता है तो बिल्कुल यह कितना होता 650 होता तो यह 5 बार पूरा पूरा चला जाएगा 139 से 5 बार जाएगा तो यह कितना होगा 645 कर जाएगा दो जिरो आपके और बचेंगे तो यहाँ पर वैलू बची 1500 दिवाइड भाई 4.125 A is equals to 1Y110 यहाँ पर देखो क्या कोई वैलू कटने वाली है अगर मैं इसको 11 से देखता क्या यह 11 से आपका कट जाएगा तो देखो 11 से 10 बार पूरा गया और इसको देखो काटो दसमला भी हटा दो तो 41 है 11 से 3 बार 8 हुआ 82 हुआ 11 से 7 बार 5 55 बार ठीक है अब क्या था एक decimal हमारे है लग गया ठीक है इस इक्वल्स टू 1 5 0 0 तो आपको एक ही वेलू निकालनी है इस decimal को टाओगे तो उपर 1 2 3 4 0 लग जाएंगे तो मैंने यहाँ पर 4 0 लगा दिये ठीक है और डिवाइड किस से कर दो 375 से कर दो 375 से कितने बार कट जाएगा सीथे सीथे जाएगा कितने बार यह 3, 5, 15 ठीक है यह जाएगा 4 बार पूरा पूरा 4 बार जाएगा और यह कितना था 10,000 था 10,000 इंटो 4 कितना आगया एक ही वेलू आपके आगई 40,000 अब आपको गयर इसमें टाइम लग गया क्योंकि calculation ही ऐसी है और जितनी जल्दी कर लोगे उतनी जल्दी आप इस question से निजात पा लोगे अभी केवल आपको एक ही value मिली है ठीक है तो जो value आपको मिल गए इसको आप side में store करके रख लो अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो हमें कहां तक हमने question solve कर लिया था इस वाले segment तक ठीक है अब यहां से देखो लिखा है Amun invested rupees A at B percent per annum simple interest for 3.5 years ठीक है and received rupees 68,000 as the total amount यहां पर यह कहा गया है कि Amun ने जो A rupees था A हमारी value कितनी निकल कर आई A निकल कर आया हमारा 40,000 Amun ने क्या किया कि जो 40,000 है इसको invest किया ठीक है यह लिखा है B percent per annum simple interest पर 3.5 years के बाद मैं 68,000 हो गया तो यह जो amount आपका मिला इसमें principal plus interest था ठीक है तो वो कितना मिला वो मिला 68,000 तो अगर मैं यहां से interest पूछूँ कि Amun को interest कितना मिला तो 68,000 में से 40,000 उसने लगाया तो 28,000 उसका यह आ गया interest part ठीक है तो अब आपको क्या करना है वही simple लगा दो यार SI बरावर P, R, T, Y, 100 क्योंकि हमें यहां पर कौन सी value नहीं पता है B percent की value मिल जाएगी युकि B percent per annum यह rate of interest है B percent में तो देखो SI कितना है 28,000, 28,000 यहां पर रख दिया is equal to principle कितना है 40,000 ठीक है यह हमारा कितना आ जाएगा 40,000 into rate जो की दिया है आपका B percent into time कितना है यह लिका है न 3.5 तो 3.5 यहां पर आ जाएगा divide by 100 आपका as it is है 2,0 से 2,0 खतम हो गया यह बाले 2,0 से यह बाले 2,0 खतम हो गया ठीक है 4 से इसको काट लो 70 बार गया और 3.5 से अगर इसको काटो गया तो यह 1,0 यहां पर आ जाएगा 35 से 2 बार जाएगा 20 हो जाएगा मतलब B की जो value है वो कितनी आगे 20% तो अब आपके पास कितनी value हो गई A की भी value आगई और B की value आगई इन दोनों value को दोस्तों side में note करते जाओ इतना समझ में आ रहा है अब फिर क्या खा जा रहा है कि बहुत लंबा है statement लिग दिया कोई बात नहीं एक-एक करके break करके इसको पड़ो ठीक है इसमें एक आगया है कि जो विकास है वो क्या करता है एक article को purchase करता है ठीक है विकास जो है उस मुल्ली पर एक बस खरीता है जो की अमन द्वारा प्राप्त ब्याज के बराबर है अमन को interest कितना मिला था 28,000 का न तो आप ये मान के चलें कि जो अमन को interest 28,000 मिला था तो जो विकास किसी चीज को खरीता है ठीक है विकास purchase जन आर्टिकल तो जो cost price होगी वो कितनी हो जाएगी वो दोस्तो हो जाएगी 28,000 की यहाँ पर इस question की condition के हिसाब से फिर यहाँ पर कहा गया है कि जो वो person है वो क्या कर रहा है भाई purchase कर लिया और फिर क्या कहा गया he marked up the article वा है 35% जो mark डप कर रहा है ठीक है आर्टिकल को वो कितने पर कर रहा है 35% पर mark डप कर रहा है और साथ में discount दे रहा है offered a discount of rupees इतने का जो discount वो दे रहा है वो कितना दे रहा है C का दे रहा है तो आपको value C की निकालनी होगी अब आप यहाँ पर यह देखें कि जो 35% जो mark डप है ठीक है तो अगर आप इस 28,000 का 135% आप निकाल दोगे ठीक है तो यह जो value निकल कर आएगी ठीक है आप एक चीज का यहाँ पर यह ध्यान रखना कि clearly आपको यह लिखाएगी 35% above the cost price ठीक है मतलब जो mark dub article को वो कर रहा है वो CP से उपर ले जा रहा है 135% तो यहाँ पर जो यह value आएगी यह दोस्तों कितनी होगी यह आपकी निकल कर आएगी 135% है तो यह कर लो 5 से 2 बार और 5 से 7 बार और यह हो गया 5 से 20 बार अगर मैं 20 से इसको काड़ दे रहा हूँ तो यह हो जाएगा 1400 14 into 20 तो यह कितना हो 14 into 2 28, 28, 28, 28 28, 28, 28, 28 28, 28, 28, 28, 28 लगा दो कितना हो गया 37, 800 ठीक है तो जो आपके पास यह 37, 800 निकल कर आई वो क्या हो गई Mark the price of the article हो गया ठीक है Mark the price of article यह हमारी चीज निकल कर आगई अब यहाँ पर एक चीज ध्यान देना जो इसमें point लिखा है इसमें क्या लिखा है In this process he earned a profit equal to B percent इस पूरे process में उसको जो profit मिलता है वो क्या है B percent के बराबर है B percent कितना था B हमने निकाला था 20% तो जो profit है वो कितना है 20% तो इस case में आप दोस्तों क्या निकाल सकते हो Selling price आप article का निकाल सकते हो मैं बिल्कुल निकाल दूँगा Selling price of the article वो कितना हो जाएगा वो simple जो ये amount दिया गया है 28,000 रुपए ये जो विकास का था 28,000 रुपए इसके उपर आप 120% निकाल दो तो 28,000 इन्टू 120% ये कितना आ जाएगा ये आ जाएगा 33,600 अब एक चीज़ आप यहाँ पर समझने की थोड़ी सी कोसिस करना मतलब discount आप कैसे निकालोगे देखो mark price of the article कितना है 37,800 Selling price कितना है 33,600 इनका जो difference है वो ही discount होगा तो discount कितना हो जाएगा 37,800 minus 33,600 जो की आ जाएगा 4200 रुपए जो की C की value होगी क्योंकि यह जो discount दिया था वो कितना था C बाला था हमें selling price भी पता जल गया mark the price भी पता जल गया दोनों का difference निकाल दिया हमें पता जल गया कि भाई उस बंदे ने 42,600 रुपए का आपको सीधा सीधा discount दोस्तो दिया है यह बाली चीज आपकी निकल कर आ गई अब आजओ अगली लाइन पर लिखा है इसका मतलब यह कहा गया है कि अगर विकास 1400 रुपए अधिक में बस तुको बेचता है और समान छूट देता है जो छूट उसने पहले दीती मतलब 42 रुपए की वो डिसकाउंट दे रहा है तो उसे उस बस्त को क्रे मुले से रुपीज डी अधिक पर अंकित करना होगा और आपको डी की वैल्यू निकालनी है तो अब आप यहाँ पर यह देख लें कि जो आपका नया वाला जो SP है वो कितना हो जाएगा किलरली दूस्तों बात है old SP 33 600 था यहाँ पर लिखा है कि 1400 रुपए more तो आपको क्या करना है 33 600 में 1400 रुपए आप और जोड़ दो कितना हो गया यह हो गया आपका 35 000 ठीके अब यहाँ पर कहा गया है कि भाई वो छूट समान छूट देता है तो आपको इसमें छूट भी एड़ करनी होगी तब ही आपको बता चलेगा कि जो मार्क डब है ठीके वो कितना निकल कर यहाँ पर आएगा तो 35 000 में 4200 रुपए आप और एड़ कर दो तो यहाँ पर जो new आपका मार्कप आजाएगा वो कितना आजाएगा वो आपका आजाएगा 35 000 प्लस 4200 जोड़ोगे कितना आजाएगा 49 200 ठीके यह वैलू निकल कर आगई अब आप यहाँ पर एक चीज दहान रखना कि अगर मुझे मार्कप की वैलू निकालनी है ठीके यह हमारा new markडब प्राइज निकल कर आगया अब हम यहाँ पर यह निकालेंगे कि the amount by which article markup तो वो हमारा कैसे निकलेगा 49 200 इसमें से आप 28 000 रुपए जो cost price था इसको आप माइनस कर दो निकल कर कितना हैगा 11 200 तो मतलब यह वाला जो amount निकल कर आया है ठीके यह value D की है तो D की value हमारे पास कितनी आ गई 11 200 रुपए अब अगर आपसे D की value यहाँ पर आ गई है अब आपको क्या A, B, C, D सारी value मिल गई अब हमसे जो question पुछाएगा वो दोस्तो इसी के उपर होगा तो सारी value को note कर लो paper में A की value 40 000 B की value कितनी आई थी हमारी 20% आई थी ठीके और यहाँ पर C की value 4200 D की value कितनी आई 11 200 ठीके हर एक value का यहाँ पर 200 यूज़ भी होगा तो आप आजो question के उपर question द्यान से देखना पहला question क्या कह रहा है find the percentage by which the article had been marked up above the cost price by which when sold at rupees 35,000 मतलब बह प्रत्सत ग्याद करें जिससे विकास द्वारा बस्त को उसके क्रेमूले से उपर अंकित किया गया था और जब इसे 35,000 में बेचा गया था तो आप किलरली दोस्तों एक चीज यहाँ पर यह देखना कि कितना उपर अंकित किया गया था 11,200 जो अभी हमने पीछे जस निकाला है यह जो D की value आई है यही value तो निकल कर आई है इतने उपर अंकित क्या गया था और यह हमारा किस पर होगा cost price पर cost price कितना है 28,000 रुप है तो 11,200 डिवाइड वाईड वाई 28,000 इंटू 100 ठीक है यह आपका percentage निकल कर आजाएगा वही वाला percentage जो यहाँ पर पूछा गया है तो आप देखो 2,0 से 2,0 गट गया है एक जुर आपका यह और बचा अब 28 से यह कितने बार जाएगा यह आपका जाएगा चार बार पूरा पूरा जाएगा 40% तो यह 40% सीधर जागया इस question में देखो क्या कह रहा है इस question में आपसे कह आगया है कि find the sum of the interest received by Amun Amun को प्राप्त ब्याज और पिछले साड़े तीन बरसों के ब्यापार में सौरब दौरा निवेस की गई राजसी का योग बता दो कितना आएगा मतलब Amun के दौरा जो ब्याज Amun को कितना मिल ला है 28,000 रुपए का मिल ला था ये तो हमने question में देख लिया था न Amun को जो interest निकल कर आया था वो आ गया था 28,000 रुपए जिसको नहीं समझ मारा वो एक बार फिर से देख लो क्योंकि हमने यहां पर आपको बताया था किलरली दोस्तों कि भाई वो 68,000 रुपए में उसको total amount मिला 40,000 रुपए invest किये तो 28,000 रुपए उसका ब्याज मिल गया ठीक है तो इतना आ गया फिर कहा गया कि साड़े 3 साल में सौरभ ने कितने पैसे invest किये अब आप देखो कि सौरभ ने जो amount invest किया था वो क्या था ए रुपीज था एक ही value 40,000 हमने निका ली थी फिर यह का गया था साड़े 3 साल में यह एक चीज और ध्यान रखना कि 25% of their investment withdraw करने के बाद तो आप यह देख के चलें कि जो 45,000 यह 40,000 की आपकी निकल कर आई है तो 40,000 का 75% उसने 3.5 साल के लिए लगाया है आगे के लिए तो हमें क्या पता है 40,000 का हमें कितना निकाल लोगा 25% निकाल दिया था मतलब 75% यह तो उसने invest किया था यह value आपकी निकल कर आईगी जो उसने 3.5 साल के लिए लगाई ठीक है तो ये कितनी आ जाएगी ये आप देख लो 30,000 आ जाएगे सीधे सीधे 30,000 ठीक है तो 30,000 ये 28,000 ये 30,000 ये 30,000 पचास और 58,000 रुपए जो है उसका टोटल सम आ जाएगा जो अमन ने ब्याज लगाया और सौरब ने साड़े तीन साल के लिए जो इन्वेस किया है उसकी वेल्यो ठीक है इस कुश्चन को देखो यहाँ पर क्या कह रहा है थर्ड में ये कह रहा है कि जब दो बर्स के लिए 15,000 रुपए को बी प्रतिवर्स बार्सिक देश्चक वर्दी ब्याज की दर से निवेस किया जाता है तो प्राप्त राशी कितनी होती है मतलब यहाँ से आप से इमाउंट पूछा गया है जिसमें प्रिंसिपल और C.I. आपका दोनों एड होकर आएगा मतलब फाइंड दा इमाउंट रिसीट वाई 15,000 एड बी परसेंट बी की वैलू कितनी आई थी 20 परसेंट पर एनम की रेट से C.I. पर दो साल के लिए निकाल दो तो बड़ा सिंपल है यार दो साल एक ग्रिड बना लो दो साल वाला 15,000 का 20% कितना आएगा 3,000 रुपया पहले साल में 3,000 दूसरे साल में भी 3,000 फिर क्या है दूसरे साल में जो ये 3,000 होगा इसके उपर इंटरेस भी तो आपको मिलेगा 20% की रेट से तो ये कितना आजए तीन हजार का 20% कितना आगया 600 पूरा CI कितना उसको मिला 3 और 3 चे और 6 चासट सो ठीक है उसने इमाउंट कितना लगाया था 15,000 रुपया क्योंकि प्रिंसिपल इमाउंट 15,000 लगाया इतना उसको CI मिला टोटल आपसे इमाउंट पूछा जा रहा है तो 15,600 किसी को कोई दिक मुझे लग रहा है नहीं होगी ठीक है एक बार इस question को बनाओ देखो इसमें क्या कहा जा रहा है इसमें कहा जा रहा है कि find the ratio of the initial amount invested by सारा to the marked price of the article which is sold for Rs. 35,000 by the vikas मतलब सारा द्वारा निवेस की गई प्रारंबिक राशी ये कितनी है ये है 45,000 रुपय ठीक है जो कि सारा नहीं लगाई है फिर क्या कहा गया है कि यहां पर आपको बताना है कि और बस तो कि अंकित मूले का अनुपाद ग्याद करें जिसे विकास दोहरा 35,000 रुपय में बेचा गया था तो भाई जब 35,000 रुपय में जिसको बेचा गया था उसका हमने अंकित मूले mark price निकाला था कितना आया था 49,200 रुपय आया था question में जब हमने calculate किया था तो आपको पता होगा 49,200 के साथ ratio निकाल कर नीचे comment करके हर एक वो बंदा बताए जो प्लीज इस वीडियो को देख रहा है multiple comments हो मजा आएगा पता चलेगा कि कितने sensor आप लोग है अगर मैं वीडियो को बना रहा find the original discount offered by विकास बही original discount आप किसको consider करोगे पूछा है ना कि बास्त्विक छूटकी गड़ना करके बताओ तो बही जल्दी से नीचे मुझे बताओ बास्त्विक छूटकी कितनी value आपकी आई ठीक है अगर आप मुझसे पूछना चाहोगे ठीक है तो मैं आपको एक बार option दे दे दरूँ आपको option दे दरूँ आपको 2100, 4228,000 और यह आगे 84,000 ठीक है तो नीचे बताओ कौन सा वाला इंसर आ रहा है वैसे option तो बच्चो वाले आ ठीक है आप समझ गऊगे क्या मैं कहना चाह रहा हूँ और ऐसे ही high level उच लेवल के उच्छी कोटी के DIM हम आपके लिए दिलाते रहेंगे आप लोग अपनी request नीचे जरूर देना कि आप अगला topic क्या चाहते ताकि हम उस पर work करें thank you have a good day to all of you अपना ध्यान जरूर रखें